हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर WhatsApp मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी ज्यादा हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनके फिंगर्स को देखा जाए तो बुध फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में एक नॉर्मल सा गैप नजर आ रहा है, आपको दिखाना चाहूंगा। इस तरह का गैप व्यक्ति को इंडिपेंडेंट नेचर का बनाता है। जिनके भी इन दोनों फिंगर्स के बीच में थोड़ा सा भी गैप नजर आए, ऐसे व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंट होते हैं, अपने डिसीजंस खुद से लेना पसंद करते हैं, किसी के अंडर काम कर पाना इनके लिए थोड़ा सा मुश्किल रहता है। और आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स काफी थिक हैं। यहाँ पर आप इनके फिंगर्स के जो बेस फैलेंजेस हैं इनसे एक आइडिया लगा सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं यह फिंगर्स काफी अच्छी थिकनेस में हैं, जिसकी वजह से काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना इनके भीतर रहने वाला है। और अगर देखा जाए इनकी गुरु फिंगर और सूर्य फिंगर, इन दोनों की लंबाई यहाँ पर लगभग एक समान दिखाई दे रही है। गुरु फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि व्यक्ति काफी नॉलेजेबल रहेगा, ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं और ऐसा व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होता है। अगर हम ज्ञान की बात करें तो ऐसा व्यक्ति ज्ञानवान होता है और दूसरों को भी नॉलेज बांटना ऐसे व्यक्ति की खूबी रहती है। और अब बात करते हैं सूर्य फिंगर की। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना व्यक्ति को एक सोशल सर्कल देता है, एक अच्छा सोशल सर्कल ऐसे व्यक्ति का रहता है और समाज में काफी अच्छी पहचान। उसके साथ साथ ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिविटी भी रहती है। अपनी किसी क्रिएटिव आर्टिस्टिक क्वालिटी की वजह से ऐसे व्यक्ति को समाज में काफी सम्मान मिलता है। अब बात करते हैं शनि फिंगर की। आप देख सकते हैं शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है, शनि माउंट भी इनका काफी प्रोमिनेंट नजर आ रहा है, जिस वजह से एक मेहनती नेचर इनकी रहेगी और इनका खास रुझान रहेगा मिस्टिक साइंसेस की तरफ। मिस्टिक साइंसेस जैसे palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, ऐसी चीजों में इनकी रुचि रह सकती है। वो क्यों रहेगी इसके बारे में आगे चलकर बताऊंगा जब हम माउंट्स को एनालाइज करेंगे। तो चलिए पहले एक बार इनके सभी, इनके फिंगर्स को एनालाइज कर लेते हैं। यहाँ तक हमने देखा इनकी यह फिंगर्स काफी अच्छी नजर आ रही हैं। तो चलिए एक बार इनकी जो मरकरी फिंगर है इसको भी देखते हैं। मरकरी फिंगर की लंबाई अगर देखी जाए तो काफी अच्छी है, हल्का सा माउंट लो सेट जो थोड़ी सी शाई नेचर इन्हें दे सकता है। अदरवाइज कम्युनिकेशन स्किल्स इनके बहुत अच्छे रहेंगे, थोड़ी सी जिद्दी नेचर भी रहेगी, इंडिपेंडेंट स्वभाव भी रहेगा और जिस काम को करने की एक बार ये ठान लें उसको पूरा कर कर ही दम लेंगे। इस तरह की इनकी नेचर यहाँ पर इनकी फिंगर्स शो कर रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम बात करेंगे इनकी सभी रेखाओं की भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं यह जो एरिया है थोड़ा सा लो सेट हो रहा है, जिसकी वजह से व्यक्ति थोड़ा सा शर्मीले स्वभाव का हो सकता है, इंट्रोवर्ट हो सकता है, लेकिन अगर बाकी के माउंट प्रोमिनेंट हैं तो इससे इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। तो यहाँ पर इनका जो मरकरी है एवरेज रिजल्ट देने वाला है। मरकरी फिंगर लंबी होने की वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहेंगे। अब बात करते हैं सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट थोड़ा सा अंदर की तरफ दब रहा है, लेकिन सूर्य माउंट के ऊपर एक बहुत अच्छा ट्रायंगल का चिन्ह बन रहा है। कहीं पर भी किसी भी माउंट के ऊपर ट्रायंगल का चिन्ह बने बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। इस एरिया के ऊपर आपको एक क्लियर इस तरह का ट्रायंगल का चिन्ह बनता हुआ दिखाई देगा। ऐसा ट्रायंगल जिनके भी हाथ के ऊपर बनता है ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। खास तौर पर ऐसे व्यक्ति का भाग्य उदय 40 की एज के बाद होता है और ऐसे व्यक्ति को समाज में बहुत मान सम्मान मिलता है, काफी अच्छी रिकॉग्निशन और फेम ऐसे व्यक्ति को मिलता है जिनके सूर्य माउंट के ऊपर इस तरह का एक कंप्लीट त्रिकोण बन रहा हो और यह त्रिकोण व्यक्ति को पॉलिटिक्स जैसी फील्ड में भी लेकर जा सकता है। कहीं ना कहीं से गवर्नमेंट से व्यक्ति को लाभ मिलता है, क्योंकि सूर्य जो है, सूर्य माउंट है, सूर्य फिंगर है, इवन सूर्य प्लैनेट है, यह गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं और जिनके हाथ में इस तरह का ट्रायंगल होता है तो ऐसे व्यक्ति को गवर्नमेंट की तरफ से काफी अच्छे बेनिफिट्स मिलने की संभावना काफी ज्यादा रहती है। तो यह एक बहुत अच्छा चिन्ह इनके हाथ में हमें नजर आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शनि माउंट को देखते हैं। शनि माउंट के ऊपर आपको एक फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आ रहा होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह की रेखाओं से एक कंप्लीट फिश का साइन बन रहा है, जिसके बारे में मैं शुरू में आपको कह रहा था कि इनका जो रुझान है वो ऑकल्ट साइंसेस की तरफ रहेगा, ऑकल्ट चीजों की तरफ रहेगा। उसका रीजन यह चिन्ह है। मैंने बहुत से ऐसे हैंड्स देखे हैं जिनके इस माउंट के ऊपर मछली का चिन्ह या फिर दूसरा जो चिन्ह रहता है ऐसा ऑकल्ट साइंसेस का, वो रहता है क्रॉस का चिन्ह। जैसे यहाँ पर इनके कुछ हद तक ऐसा एक क्रॉस का चिन्ह भी बन रहा है। यह जो चिन्ह होते हैं व्यक्ति को ऑकल्ट चीजों की तरफ अट्रैक्ट करते हैं। ऑकल्ट साइंसेस जैसे एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, टैरो कार्ड रीडिंग है, या ऐसी बहुत सी विद्याएं हैं, इनमें व्यक्ति की रुचि रहती है। ऐसा व्यक्ति रहस्य को जानना चाहता है, ऐसी बुक्स की स्टडी कर सकता है, रिसर्च कर सकता है और लाइफ में किसी मोड़ पर आकर ऐसी चीजों को सीख भी सकता है। तो ऐसी रुचि इनकी रहेगी। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनका जो शनि माउंट है काफी अच्छा नजर आ रहा है, लेकिन शनि रेखा यहाँ पर थोड़ी सी कमजोर पड़ती हुई नजर आ रही है मुझे। आपको दिखाना चाहूंगा शनि रेखा की फॉर्मेशन। शनि रेखा अगर स्ट्रांग हो तो व्यक्ति को धन से संबंधी बिल्कुल भी दिक्कतें नहीं आती। यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि रेखा इनके हाथ में कुछ इस तरह से चल रही है और यहाँ से भी शनि रेखा इस तरह से आगे बढ़ रही है। अगर देखा जाए तो 36 की एज के बाद यह रेखा डबल हो रही है, तो 36 की एज तक इन्हें थोड़ी स्ट्रगल रहेगी लाइफ में, अप्स एंड डाउन्स देखने पड़ेंगे। 36 की एज के बाद बेटर हो जाएगा, डबल इनकम के चांसेस रहेंगे, लेकिन फिर भी यहाँ पर स्ट्रगल तो रहने वाली है, क्योंकि अगर एक लंबी शनि रेखा हो, जैसे मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं, कुछ ऐसी अगर एक व्यक्ति के हाथ में शनि रेखा हो तो व्यक्ति को लाइफ में बहुत ज्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ता। अगर जिस तरह से यह रेखा नजर आ रही है तो इस अकॉर्डिंग व्यक्ति को लाइफ में थोड़ी स्ट्रगल तो करनी ही पड़ती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके गुरु माउंट को। अब देख सकते हैं गुरु माउंट का जो एरिया है उभरा हुआ नजर आ रहा है। गुरु माउंट का उभरा हुआ होना व्यक्ति को धार्मिक नेचर का बनाता है, नॉलेजेबल बनाता है। और यहाँ पर एक क्रॉस का चिन्ह मैं आपको दिखाना चाहूंगा क्लोजअप में बनता हुआ। एक क्रॉस का चिन्ह यहाँ पर इस एरिया में बहुत ही बारीक लाइनों से बन रहा है। इसका तरह का क्रॉस बनना काफी भाग्यशाली माना जाता है। जिस भी व्यक्ति के इस माउंट के ऊपर क्रॉस का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति की मैरिड लाइफ प्रोटेक्टेड रहती है। मैरिड लाइफ में दिक्कतें आ सकती हैं, थोड़ी सी संघर्ष रह सकता है, लेकिन यहाँ पर अगर क्रॉस का चिन्ह बन जाए या यहाँ पर स्क्वायर का चिन्ह बन जाए तो व्यक्ति की लाइफ को प्रोटेक्शन का यह काम करता है। लेकिन यह जो क्रॉस या स्क्वायर यहाँ बनते हैं, यह इस चीज की इंडिकेशन भी देते हैं कि पहले व्यक्ति की लाइफ में काफी ज्यादा संघर्ष और काफी ज्यादा दिक्कतें भी आ सकती हैं। ओवरऑल यह क्रॉस का चिन्ह व्यक्ति को स्पिरिचुअल बनाता है। ऐसे व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को। हार्ट की लाइन में यहाँ पर मुझे थोड़ी सी दिक्कतें नजर आ रही हैं क्योंकि आइलैंड के चिन्ह बन रहे हैं। आपको दिखाना चाहूंगा इस एरिया में आइलैंड का चिन्ह आपको काफी क्लियरली नजर आ रहा होगा और दूसरा आइलैंड का चिन्ह इस एरिया में। इस तरह के आइलैंड्स के चिन्ह बनना इंडिकेट करते हैं कि ओल्ड एज में चलकर व्यक्ति को हार्ट से रिलेटेड दिक्कतें आ सकती हैं, ब्लड प्रेशर यानी कि ब्लड के फ्लो में भी दिक्कतें आने की संभावना रहेगी। ओवरऑल हार्ट की लाइन से नीचे की तरफ ब्रांचेस का चलना और खास तौर पर मंगल माउंट की तरफ बढ़ना व्यक्ति को अग्रेसिव भी बनाता है। तो ओवरऑल इन्हें अपनी हार्ट की हेल्थ का खास ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स इस तरह के आइलैंड्स होने की वजह से हार्ट से रिलेटेड आने की संभावना रहेगी। माइंड लाइन की बात की जाए तो कुछ सिमिलर आइलैंड्स मुझे माइंड लाइन के ऊपर बनते हुए नजर आ रहे हैं। इस तरह के आइलैंड माइंड लाइन के ऊपर बनना मानसिक तनाव की तरफ इंडिकेशन करते हैं।
ऐसे व्यक्ति को लाइफ में मानसिक तनाव होने की संभावना रहती है और आप देख सकते हैं यह लाइन आइलैंड्स के अलावा जो मैं ग्रीन कलर में ड्रॉ कर रहा हूँ बिल्कुल अच्छी है। तो लगभग 40 के आसपास की एज में थोड़ा तनाव, उसके बाद की लाइफ बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन उससे पहले कुछ स्ट्रगल और कुछ तनाव जैसी स्थितियाँ इनकी लाइफ में रह सकती हैं, क्योंकि उसका रीजन यहाँ पर बनने वाली स्ट्रेस लाइंस भी हैं। अब देख सकते हैं ऐसी स्ट्रेस लाइंस इनकी लाइफ लाइन को डिस्टर्ब करें। लगभग 40 के आसपास की एज तक इनकी लाइफ में स्ट्रेस रहने की संभावना यहाँ पर दिखाई पड़ रही है। ओवरऑल माइंड की लाइन लंबी होना बहुत अच्छी बात है। पुरानी से पुरानी बातें व्यक्ति की मेमोरी में रहती हैं, लेकिन यही पुरानी बातें कई बार तनाव का कारण भी बनती हैं। ऐसे व्यक्ति पुरानी बातों को नहीं भूल पाते, जिसकी वजह से भी कई बार डिप्रेशन जैसी स्थितियाँ लाइफ में आ जाती हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। इनकी लाइफ की लाइन काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। इनकी लाइफ की लाइन काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर ड्रॉ कर कर। कुछ इस एरिया से शुरू होकर लगभग बिल्कुल यहाँ तक पहुँचती हुई, जो 80 प्लस की एज को शो करती है। लेकिन लाइफ लाइन में कुछ वीकनेसेस हैं, आप देख सकते हैं जैसे यह हल्की स्ट्रेस लाइंस इनकी लाइफ लाइन को क्रॉस कर रही हैं। यह स्ट्रेस लाइंस लाइफ में स्ट्रेस पैदा करती हैं, किसी न किसी तरह का फैमिली से रिलेटेड स्ट्रेस या कोई ना कोई डिसीज, कुछ ना कुछ दिक्कतें लाइफ में लाती हैं जब इस तरह की स्ट्रेस लाइंस लाइफ लाइन को क्रॉस करती हैं। और लाइफ लाइन से निकलने वाली ऐसी रेखाएँ जो बारीक लाइनें अंदर की तरफ, सॉरी बाहर की तरफ निकलती हैं, तो यह रेखाएँ इंडिकेट करती हैं कि व्यक्ति को लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग भी लाइफ में करनी पड़ सकती है। आगे देख सकते हैं आप इनकी शुक्र माउंट को। शुक्र माउंट यहाँ पर अच्छा नजर आ रहा है, जिसकी वजह से लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएँ व्यक्ति को मिल जाती हैं और कंफर्ट की सभी चीजें ऐसे व्यक्ति को सहज ही अपनी लाइफ में मिल जाती हैं। बहुत ज्यादा उभरा हुआ शुक्र माउंट नहीं है, जो एक अच्छी बात है। यहाँ पर शुक्र माउंट को मैं एवरेज ही कहना चाहूँगा। और आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ, इनका जो माउंट है मून माउंट, उस पर जो लाइंस रहती हैं ट्रैवलिंग की, आपको दिखाना चाहूँगा। कुछ इस तरह की हल्की लाइनें यहाँ पर प्रकशन एरिया के ऊपर नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएँ व्यक्ति को शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग करवाती हैं और ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी ट्रैवल करना पड़ता है। ट्रैवलिंग के साथ साथ ये रेखाएँ व्यक्ति को एंग्जाइटी भी देती हैं और ऐसे व्यक्ति कई बार अपनी एंग्जाइटी दूर करने के लिए भी ट्रैवलिंग करते हैं। तो ट्रैवलिंग की संभावना इनकी लाइफ में काफी ज्यादा रहेगी और माइंड लाइन के ऊपर कुछ आइलैंड्स बनने की वजह से थोड़ी सी मानसिक तनाव जैसी दिक्कतें लाइफ में आ सकती हैं, अदरवाइज लाइफ इनकी लंबी रहने वाली है और लगभग 80 के आसपास की लाइफ को यह एंजॉय कर पाएंगे। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।